कहते हैं Delhi छः के मटर कुलचे नहीं खाए तो क्या खाया। ऐसे ही स्ट्रीट स्टाइल मटर कुलचे अगर आपको घर पर बनाने आ जाएं तो बन जाएगा ना आपका दिन। मटर कुलचे को कुछ लोग छोले कुलचे भी बोलते हैं, पर होते ही ये सफ़ेद मटर ही हैं। दिल्ली के Famous matar kulcha ki recipe आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी। स्वागत है दोस्तों आपका अपने चैनल SGfoodworld में। मैं लौटी हूँ एक और tasty delicious झटपट बनने वाली रेसिपी के साथ, जिसका नाम है मटर कुलचे। इस रेसिपी की शुरुआत करने से पहले SGfoodworld को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन प्रेस करें ताकि लेटेस्ट recipes की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। शुरू करते हैं रेसिपी के साथ। मैंने यहाँ लिया है एक कप सफ़ेद मटर, यानी कि 200 ग्राम। ये सफ़ेद मटर आपको कम से कम 6 से 7 घंटे पानी में भिगो के रखने हैं। साथ ही लिए हैं 3 प्याज, जिसे बारीक कट कर लिया है। 2 टमाटर, इसे भी बारीक कट कर लिया है। जैसे मर्जी कट कर सकते हैं आप। कटिंग के लिए एक्यूरेसी की ज़रूरत नहीं है। एक हरी मिर्च चॉप की हुई, थोड़ा सा Hara Dhaniya. अब एक कुकर लेंगे और उसमें ऐड करेंगे सफ़ेद मटर। मैंने ये 6 घंटे भिगोए थे, इसलिए मैंने ऐसे ही ऐड कर दिया है। अगर आप इसे रात भर भिगो रहे हैं तो इसका पानी ज़रूर चेंज कर लेना। पानी आपको लगभग आधा से 1 इंच ऊपर रखना है। अगर आप कम पानी लेंगे तो ये थोड़े खड़े-खड़े बनेंगे और अगर ज़्यादा लेंगे तो ये ज़्यादा गल जाएंगे। मटर को मैंने भिगोने से पहले ही अच्छे से साफ़ कर लिया था। अब इसमें ऐड करेंगे 1 टीस्पून नमक। आप नमक कम या ज़्यादा कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। और डाला है इसमें मैंने थोड़ा सा baking soda. Baking soda डालने से मटर कुलचे बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल में बनते हैं। मिक्स कर लेंगे एक बारी। कुकर को बंद कर देंगे। कुलचे को हाई फ्लेम पर एक विसल आने तक पकाएं। विसल आने के बाद फ्लेम को लो कर देंगे और 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकाएंगे। ध्यान रखें ये अच्छे से घुट जाने चाहिए, तभी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा, बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल जैसा आएगा। फ्लेम बंद करने के बाद विसल ना निकालें और स्टीम से ही मटर को पकने दें। चलिए चेक करते हैं कि हमारे मटर कुलचे रेडी हैं या नहीं। बिल्कुल रेडी हैं ये, देखिए कितने अच्छे से पक गए हैं। चलिए मैं आपको मटर रेडी करके दिखाती हूँ जैसे स्ट्रीट स्टाइल में रेडी किया जाता है। एक बाउल लेंगे और उसमें ऐड करेंगे मटर जो हमने अभी रेडी किए हैं।
डालते हैं थोड़े से कट किए हुए टमाटर। अब डालेंगे इसमें प्याज जो हमने कट करके रखा था। ये मटर कुलचे टेस्टी तो होते ही हैं, साथ में बहुत ही लाइट वेट होते हैं, तो ब्रेकफास्ट के लिए तो ये बेस्ट ऑप्शन है। अब इसमें ऐड करेंगे हरी मिर्च। दिल्ली छः का सीक्रेट रिवील करने वाली हूँ, जो जो मसाले वो ऐड करते हैं। एक चौथाई टीस्पून Kala Namak. वो स्पेशल मसाला जिससे ये मटर रेडी होते हैं वो है Peeli Mirch. मैंने इसमें डाली एक चौथाई टीस्पून Peeli Mirch. अगर आपको ये नहीं मिलती तो इसकी जगह आप लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, पर इसका कलर चेंज हो जाता है। एक चौथाई टीस्पून Chat Masala, एक चौथाई टीस्पून ही Kala Masala, एक और स्पेशल मसाला Nau Bhar Masala, वो भी एक चौथाई टीस्पून लेना है। अगर आपको Nau Bhar Masala नहीं मिलता है तो इसकी जगह आप हरी चटनी भी डाल सकते हैं। दो टीस्पून डालना है इसमें इमली का पानी। दोस्तों अगर आपको इमली का पानी नहीं मिलता है तो आप इसकी जगह Anar Dana भी यूज़ कर सकते हैं, और अगर Anar Dana भी नहीं है तो आप Amchoor Powder भी ले सकते हैं। साथ ही ऐड करेंगे आधा नींबू का रस, थोड़ा सा धनिया। अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि मटर एक जैसे हो जाएं और टेस्ट भरपूर आए। चलिए बस कुलचे और सेक लेते हैं। ये आपको बाज़ार से आसानी से मिल जाएंगे। तवे पे थोड़ा सा घी या ऑयल डालेंगे। हल्का सुनहरा रंग आने तक लो से मीडियम फ्लेम पर सेक लेंगे। तो तैयार हैं हमारे बाज़ार जैसे पतीले वाले matar kulche, जिसे देखते ही मुंह में पानी आ जाता है। बनाना इसे बहुत ही आसान है, झटपट रेसिपी है एकदम, और खाने में तो इतने लाजवाब हैं कि सब कहें जी ललचाए रहा ना जाए। दोस्तों शेयर करना मत भूलिएगा अपने सजेशंस एंड कमेंट्स मेरे साथ। मिलूंगी ऐसी ही और tasty delicious मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर। भूलिएगा मत सब्सक्राइब करना और इस रेसिपी को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना।